नमस्कार दोस्तों बात अगर ऐसे फूर्द्स की करें जो सेहत के लिए हर तरह से फाइदे मंद माना जाए तो उसमें एक नाम खजूर का भी शामिल होगा खजूर का आकार भले ही छोटा होता है लेकिन ये पोशक तत्वों से भरपूर होता है इसमें फाइबर, विटामिन, मिनरल और एंटी ऑक्सीडेंस पाए जाते हैं जो कई बीमारियों से हमारी रक्षा करते हैं और सेहत दुरुस्त बनाए रखने में हमारी मदद करते हैं आज में खजूर खाने के फाइदों के बारे में बात करेंगे और साथ ही ये भी जानेंगे कि इसे खाने का सही तरीका क्या है जिससे इसके लाब हम पूरी तरह हासिल कर पाएं नमबर एक वजन कम करने में मदद खजूर में हाई फाइबर पाया जाता है जिसके कारण पेट लंबे समय तक भरा हुआ महसूस होता है इससे ओवर इटिंग की समस्या से निजात और वजन कम करने में मदद मिलती है नमबर दो पाचन के लिए फाइदे मंद खजूर में अधिक मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो पाचन तंतर को स्वस्थ रखने में मदद करता है फाइबर कब्ज और अपज जैसी समस्यां से राहत दिलाता है साथ ही ये आंत को हेलदी रखने में भी मदद करता है नमबर तीन उरजा का बढ़ावा खजूर में नेचुरल शुगर होती है जो आपको तुरंत एनरजी प्रदान करती है ये फल एक स्वस्थ और प्राकृतिक विकल्प है जो आपको ठकान और सुस्ती से लड़ने में मदद करता है खजूर खाने से आप अपने दिन के कामों को अधिक उर्जा के साथ पूरा कर सकते हैं नमबर चार दिल का स्वस्थ खजूर में पोटेशियम पाया जाता है जो ब्लड प्रेश को नियंतरित करने में मदद करता है ये दिल की धड़कनों को नियमित रखता है और दिल की बीमारियों के जोखिम को कम करता है खजूर में मौजूद एंटियोक्सीडेंट भी दिल के स्वस्थे के लिए लाबकारी होते है नमबर पांच दिमागी स्वस्थे खजूर में मेगनीशियम पाया जाता है जो तनाव और चिंता को कम करने में मदद करता है ये दिमाग के सल्स को पोशन प्रदान करता है और याददाश्ट को बढ़ाने में मदद करता है खजूर में मौझूद एंटी आक्सीडेंट भी दिमाग के सल्स को डैमेज होने से बचाते हैं नमबर च्छे आँखों की सेहत खजूर में विटामिने पाया जाता है जो आँखों की रोशनी के लिए जरूरी है ये रतौन दी जैसी आँखों की समस्याओं से बचाता है खजूर में मौझूद एंटी आक्सीडेंट भी आँखों के सल्स को नुकसान पहुँचने से बचाते हैं नमबर साथ हर्डियों का स्वास्थ्य खजूर में केल्शियम पाया जाता है जो हर्डियों और दांतों के स्वास्थे के लिए बेहत जरूरी है ये औस्टियोपरोसिस जैसी हर्डियों की बीमारियों से बचाता है खजूर खाने का सही तरीका क्या है? खजूर को खाने का सबसे सही और असरदार तरीका है उसे रात को पानी में 8-10 गंटे भिगो कर रखना और अगले दिन उसे खाना पानी में भिगोने से खजूर में मौजूर टैनिंस और फाइटिक एसिड निकल जाते हैं जिससे इसमें मौजूर पोशन का अवशोशन यानी एपजूर आसानी से होता है क्या खजूर खाने से हो सकता है नुकसान हालां कि खजूर बेहद पॉस्टिक होता है लेकिन इसका सेवन ज्यादा मात्रा में करने के कुछ दुश्प्रभाव हो सकते है खजूर में नेचुरल शुगर होती है इसलिए इसका सेवन डायबिटीज के मरीजों को सावधानी से करना चाहिए साथ ही जादा मात्रा में खजूर खाने से वजन कम होने की जगह बढ़ सकता है